दोस्तों, आज ये बोलना बिल्कुल भी गलत नहीं होगा कि ओल्ड जापान इज बैक, क्योंकि आज जापान ने एक ऐसे हथियार को बनाकर मैदान में उतारा है जिसको देखकर इस समय चाइना थरथर कांप रहा है। और जो ये हथियार जापान ने बनाकर तैयार किया है, इस हथियार को जापान ने स्वदेशी टेक्नोलॉजी के दम पर बनाकर तैयार किया है। आप सभी ये बात जानते हो कि इस समय दक्षिणी चीन सागर में चाइना सबसे ज्यादा यदि किसी देश को परेशान करता है तो उस देश का नाम फिलीपींस है, और दूसरे नंबर पर चाइना सबसे ज्यादा यदि किसी को परेशान करता है तो उस देश का नाम जापान है। इसी बात को देखते हुए अब जापान और फिलीपींस ने अपनी सेना को लगातार मजबूत बनाना शुरू कर दिया है। फिलीपींस और जापान ये दोनों ही देश ये बात भी जानते हैं कि अगर अचानक से अमेरिका इन देशों की सिक्योरिटी करने से पीछे हट गया तो चाइना इन दोनों ही देशों की बैंड बजा देगा। जापान और फिलीपींस ये दोनों ही वो देश हैं जिनकी सिक्योरिटी का जिम्मा अमेरिका ने उठा रखा है। आप सभी ये बात जानते हो कि अमेरिका ने जापान और फिलीपींस के साथ एक ट्रीटी को साइन कर रखा है, जिसमें बताया गया है कि अगर जापान या फिलीपींस पर हमला होता है तो उस हमले को अमेरिका के ऊपर हमला माना जाएगा और उसकी जवाबी कार्रवाई अमेरिका की तरफ से की जाएगी। लेकिन आप सभी ये बात भी जानते ही होंगे कि अमेरिका बिल्कुल भी भरोसे लायक देश नहीं है। अमेरिका अपनी बात से कभी भी पीछे हट सकता है। इसी बात को देखते हुए और वर्ल्ड वॉर टू के बाद पहली बार ऐसा हुआ है कि जापान ने अपनी नौसेना को मजबूत बनाना शुरू कर दिया है और आज वर्ल्ड वॉर टू के बाद पहली बार ऐसा देखने को मिला है कि जापान ने अपनी नौसेना के लिए एक Aircraft Carrier को बनाकर तैयार किया है और जापान के इस Aircraft Carrier का नाम Kaga रखा गया है। और जापान की तरफ से ये प्लानिंग की गई है कि हम अपने Aircraft Carrier पर अपने F thirty five B fighter jet को तैनात करेंगे। एफ थर्टी फाइव बी एक ऐसा फाइटर जेट है जो नॉर्मल फाइटर जेट की तरह टेक ऑफ करता है, लेकिन ये फाइटर जेट वर्टिकली लैंडिंग करने में सक्षम है और भविष्य में जापान का ये Kaga Aircraft Carrier चाइना के लिए एक बड़ा खतरा साबित होने वाला है। वर्ल्ड वॉर टू के बाद से ही जापान पूरी तरीके से चुपचाप बैठा हुआ था, लेकिन चाइना ने जापान को छेड़कर अपने ही पैरों पर कुल्हाड़ी मार ली है, क्योंकि अब जापान काफी तेजी से अपने डिफेंस बजट को बढ़ा रहा है और जापान की तरफ से लगातार अपनी वायुसेना को मजबूत बनाया जा रहा है। इवन जापान की तरफ से तो अपनी वायुसेना के लिए एक सिक्स्थ जनरेशन के फाइटर जेट को भी बनाया जा रहा है और अब जापान ने अपनी नौसेना को भी साथ-साथ ही मजबूत बनाना शुरू कर दिया है। और चाइना को ये गलती भविष्य में बहुत ही ज्यादा भारी पड़ने वाली है, क्योंकि जिस क्षमता के दम पर आज चाइना अपनी नौसेना को मजबूत बना रहा है वो क्षमता जापान के पास 70 साल पहले ही आ चुकी थी। 70 साल पहले ही जापान ने ऐसे ऐसे हथियारों को बनाकर तैयार किया था जिन्होंने अमेरिका के भी माथे पर पसीना ला दिया था। और इस बात का प्राइम एग्जाम्पल यमाटो और मुसाशी है। और अगर आपको यमाटो और मुसाशी का वीडियो देखना है तो आपको पिन कमेंट में लिंक मिल जाएगा, आप वहां पर जाकर चेकआउट कर सकते हैं। वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद।